MS धोनी ये एक नाम नहीं बलकि लाखो दिलों की धड़कन हैं। मैचो की T20 सीरीज में दो शुने की दक्षन अफ्रीका ने बढ़त बना ली है। T20 आई में 50 कैच दर्श करने से सिर्फ एक कैच दूर है। और अगर वो उपलब्दी हासल करने में सफल हो जाते हैं तो वो MS धोनी के बाद ये उपलब्दी हासल करने वाले दूसरे विकेट कीपर बन जाएंगे। इसके साथ ही बाए हाथ का बलेबास सभी खेलों में सबसे छोटे प्रारूप में 300 मैक्सिम्म दर्श करने से सिर्फ दो छक के दूर है। पहले टी-टी-टी-आई में भारत ने शान किशन के 76 रनों की पारी की कारण 20 ओवरों में 211 पर 4 पोस्ट किया था। हर्दिक पांडिया ने भी 1291 रनों की 30 पारी खेल कर भारत के कुल 200 रन के आकड़े को पार किया। हले कि कुल योग प्राप्त साबित नहीं हुआ क्योंकि रसी वांडर डुसेन और डेविड मिलर ने चौत्थे विकेट के लिए 131 रन जोड़े और इस जोड़ी ने भारत के सबसे जादा टी-टी-टी-आई जीत तरज करने की उमीदों को सवाप्त कर दिया। हले कि अब दूसरे मुकाबले की बात के जाए तो उस दूसरे मुकाबले में भी हेंडरिक ने अपनी शांदार पारी दिखाई और अपनी पारी के बदोलत साउथ अफरीका को कटक में जीत हासल करवाई। हले कि जिस तरीके से कुईंटिन डिकॉक अगर अब तीसरे मुकाबले में शामिल होते हैं तो वो MS धूनी के 50 स्कैच के रिकॉर्ट को तोड़ना जाहेंगे। अब देखने वाली बात ये होती है कि पूर्फ कप्तान MS धूनी का रिकॉर्ट क्या आपको इंटिन डिकॉक तोड़ पाते हैं या नहीं। फिलाल इस वर आपका क्या कहना है अपने विचार हमें नीचे कॉमेंट सेक्षन में सरुर बताएगा। साथ अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेर करना बिलकुल भी मत भूलेगा।